तो फाइनली मैं आप सभी लोगों से शुरू में ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से आप सभी लोगों को देखना है, क्योंकि एक दो दिन पहले मैंने आप सभी को ICDS का वो ऑफिशियल लेटर दिखाया था जिसमें सभी DPO CDPO लोगों को ये जिम्मेवारी दी गई थी कि हर एक आंगनबाड़ी केंद्र पर 20 तरीके के रजिस्टर को अपडेट रखना जरूरी है। उसके बाद से कई लोगों के कमेंट आए कि आखिर कौन से वो रजिस्टर होंगे जो सभी केंद्रों पर रखने होंगे, 20 तरह का रजिस्टर का लिस्ट बताइए। तो देखिए, यहाँ पर शीर्षक ही है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर संधारित की जाने वाली पंजियों की सूची सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर दो कैटेगरी है। एक कैटेगरी है जहाँ पर सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए, चाहे वो मिनी हो, बड़ा हो या फिर नॉर्मल केंद्र हो। लेकिन एक दूसरा ऐसा आंगनबाड़ी केंद्र है जहाँ पर SAG यानी किशोरी बालिकाओं के लिए योजना चल रही है, वहाँ पर 3 रजिस्टर और अपडेट करना होगा। 17 रजिस्टर जो है सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए, और जहाँ पर किशोरियों के लिए योजना चले वहाँ पर 3 रजिस्टर और होगा। तो कुल मिलाकर 20 रजिस्टर के बारे में बात की जा रही है। तो मैं आगे बढ़ूंगा, उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को तो लाइक कीजिएगा ही, मुझे मालूम है, लेकिन इस वीडियो को अधिक से अधिक सेविकाओं तक जरूर शेयर कर दीजिएगा अपने WhatsApp group में, ताकि सभी को मालूम चल पाए कि एक केंद्र पर कितने संख्या में रजिस्टर को मेंटेन करना पड़ता है एक आंगनबाड़ी सेविका को। देखिए, पहला रजिस्टर का नाम है सर्वेक्षण पंजी, आपको मालूम है सर्वर रजिस्टर आप लोग बोलती हैं। दूसरे रजिस्टर का नाम है सेविका सहायिका उपस्थिति पंजी, अटेंडेंस के लिए सेविका कितने दिन आई, सहायिका कितने दिन आई। तीसरा जो रजिस्टर है वो बच्चों का अटेंडेंस रजिस्टर, बच्चे कौन किस दिन कितना आते हैं। और चौथा जो पंजी है वो है क्रय पंजी। पांचवा जो पंजी है भंडार सह खाद्यान्न वितरण सह वितरण पंजी यानी कि स्टॉक रजिस्टर। छठा जो है वो भंडार उपकरण यानी जो मशीन आपको मिला हुआ उसका अलग रजिस्टर। सातवां जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है THR पंजी, किस दिन THR वितरण हुआ, कितने लाभार्थियों को आपने साइन कराकर कौन सा पोषाहार दिया। चौथा जो है वृद्धि निगरानी पंजी यानी GMD के लिए आपने कितने बच्चों का GMD लिया, क्या वृद्धि हुई नहीं हुई। नौवां जो रजिस्टर है वो है टीकाकरण पंजी। 10वां रजिस्टर है वो है निरीक्षण पंजी यानी कि जो आपके यहाँ जांच होती है। 11वां रजिस्टर जो है वह सामाजिक अंकेक्षण पंजी, सोशल ऑडिट के संबंध में जो हर 6 महीने पर होता है। 12वां रजिस्टर है वह अन्नप्राशन पंजी। 13वां रजिस्टर है वह है गोद भराई पंजी। 14वां जो रजिस्टर है वह प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के लिए अब अलग अलग से रजिस्टर आपको मेंटेन करना होगा। 15वां रजिस्टर का जो नाम हुआ मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के संबंध में जो भी लाभार्थी का आपने रजिस्ट्रेशन कराया, जो डिटेल लिया, जो पैसा गया, उसका यहाँ पर आपको डिटेल यहाँ इस रजिस्टर में फिल करना होगा। छठा जो है NRC refer पंजी। अब NRC के बारे में मैंने आप सभी को काफ़ी पहले बताया था, जो बच्चे या बच्चियाँ काफ़ी ज़्यादा कुपोषित होते हैं उनको विशेष देखभाल की जरूरत होती है, तो उनको अस्पताल के थ्रू NRC centre भेजा जाता है। तो कौन से कितने बच्चों को कितने दिन के लिए भेजा, ये रजिस्टर 16वें नंबर पर है। और 17 नंबर पर है शादी पंजी यानी ब्लैंक रजिस्टर, आपको इसमें से कुछ अलग जानकारी है तो वहाँ पर नोट करना होता है। तो ये चीज़ें आप जो देख पा रहे हैं यहाँ से यहाँ तक लेकर के, ये सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए है। जो 17 तरह का रजिस्टर है ये सभी आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए है।
लेकिन मान लीजिए कि अगर आपका जिला आकांक्षी जिले में आता है, जहां पर किशोरी योजनाओं के संबंध में योजना चलती है, यानी आकांक्षी जिलों के लिए 3 अतिरिक्त पंजी और यहां पर मेंटेन करना होगा। तो यहाँ पर जो है पंजी की सूची है SAG योजना संबंधित क्रय पंजी, यानी बालिका योजना के संबंध में जो पोशाक खरीद बिक्री होती है उसका पंजी, दूसरा जो है SAG योजना संबंधित भंडार से खाद्यान्न सह वितरण पंजी, और तीसरा जो है SAG योजना संबंधित THR पंजी। यानी कि अगर आपका जिला आकांक्षी जिले में आता है तो ये 3 रजिस्टर आपको और मेंटेन करने होंगे, जो कहीं ना कहीं सीधे के सीधे किशोरी बालिकाओं की योजनाओं के संबंध में है। अगर आपका जिला एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में नहीं आता है तो 17 तरह का रजिस्टर आपको हर हाल में आपके आंगनबाड़ी केंद्र पर मेंटेन करने होते हैं, जिसका नाम मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर दिखा दिया और चीज़ें समझा दी। उम्मीद करता हूँ अब आपके मन में कोई क्वेश्चन प्रश्न नहीं रहेंगे, आपको जानकारी मिल गई होगी। फिलहाल इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।